अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सबके? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज की न्यू वीडियो करते हैं यहीं से स्टार्ट। झाड़ू के ऊपर इस्त्री आप लोग रखेंगे और बहुत मज़े मज़े के कमाल देखेंगे। आप लोगों की ज़िंदगी संवर जाएगी, घर को चमका के रखना पड़ जाएगा आप लोगों को। तो यहाँ पे छोटे छोटे से hacks और टिप्स मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और मेरे वीडियो पे जो अब तक न्यू है वो वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिए। टिप नंबर वन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ले लिया है जी चीनी वाला बॉक्स। जैसे कि हम लोग चीनी जैसे कि हम लोग इकट्ठी लेके रख लेते हैं घर में ही वन वीक की या वन मंथ की, तो हम लोग इनको स्टोर करना चाह रहे होते हैं घर में, लेकिन क्या होता है कि या तो इनमें नमी आ जाती है और या फिर इनमें कीड़ियाँ पड़ जाती हैं, आंट्स आ जाती हैं, तो उनकी बहुत मुश्किल हो जाती है और हम लोगों को ये चीनी काफ़ी काफ़ी देर यूज़ नहीं करनी पड़ती या बाहर हम लोगों को फैला के रखनी पड़ जाती है। तो आज के बाद आप लोगों को ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना पड़ेगा। मेरे हाथ में है जी लौंग, तो आप लोगों ने क्या करना है, तीन से चार लौंग ले लेने हैं। चीनी के अंदर ऐसे तीन अदद लौंग रखने के बाद आप लोगों ने क्या करना है कि उनके अच्छे से अंदर दबा देना है और इनकी इतनी खुशबू और इतनी स्मेल होती है कि जो आंट्स होंगी ना वो इनके करीब भी नहीं आएंगी और जो चुंटियाँ इनके ऊपर चढ़ जाती हैं। आज के बाद हमारी चीनी को कोई भी नुकसान नहीं होगा। टिप नंबर टू स्टार्ट करते हैं। मेरे हाथ में है जी मशीन, सिलाई मशीन के अंदर जो शटर शटर डालते हैं ना, जिसकी फिरकी जाती है जिसके अंदर, तो ये कभी कभी बाज़ औक़ात यूँ होता है कि हमारा ये ख़राब हो जाता है और इसमें बिल्कुल भी सिलाई जो है ना हमारी नीचे वाली वो बिल्कुल ठीक नहीं आती है। अगर इसका थोड़ा सा ये लूज़ हो जाए तो ऊपर वाली सिलाई ख़राब हो जाती है। तो कभी यूँ होता है कि धागा बहुत खुला खुला सा आ रहा होता है, बहुत ज़्यादा आ रहा होता है बाहर की तरफ। तो आप लोगों ने क्या करना है कि ऐसे गोल सी कटिंग करके ना कपड़े की, आपने कोई मोटा सा कपड़ा या कोई बारीक सा, जिस तरह भी आप लोगों को इजी लगे, आप लोगों ने ऐसे गोल कटिंग करके उसके अंदर सुराख बनाकर आप लोगों ने उसके शटर के ना अंदर डाल देना है। इससे आप लोगों की मशीन भी ठीक चलेगी और सिलाई भी बहुत अच्छी आएगी और कभी भी सिलाई आप लोगों की ख़राब नहीं होगी। ऐसे वाला आप लोगों ने छोटे वाला टूल ले लेना है और आप लोगों ने क्या करना है कि इसकी जो इधर छोटा सा नट होता है ना, इसको आप लोगों ने थोड़ा सा घुमा के ज़रा इसको लूज़ कर लेना है ताकि आप लोगों की अगर सिलाई ख़राब आ रही है ना तो वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो मुनासिब सा रखना है ताकि देखना है आप लोगों ने धागा निकाल के कि आप लोगों का धागा बिल्कुल ठीक आ रहा है। तो इस पर थोड़ा सा आप लोगों को तेल भी लगा दें। मशीन वाला जो होता है ना वो उससे यूँ होगा कि आप लोगों की ये जो शटर है ना ये बिल्कुल न्यू हो जाएगी और आप लोगों का ये जो छोटा सा टूल है इसकी मदद से जो अंदर सा छोटा सा पेच है वो सही हो जाएगा और आप लोगों का धागा बिल्कुल सही निकलेगा। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी ये छोटी सी टिप अच्छी लगी होगी। सिलाई मशीन चलाने वालों के लिए बेस्ट टिप है ये।
टिप नंबर थ्री स्टार्ट करते हैं। हम लोग जब चावल बनाते हैं, कोई से भी चावल बनाते हैं, दम हम लोग रखते हैं तो हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग ऐसे ही दम चूल्हे के ऊपर रख के दम लगा देते हैं। तो यूँ यूँ होता है कि हमारे कभी कभार यूँ नीचे जो तला लग जाता है, तल सा लग जाता है चावलों के नीचे तो वो हमारे आधे से ज़्यादा चावल जो होते हैं ना, वो ज़ाया हो जाते हैं। तो आप लोगों ने आइंदा क्या करना है कि नीचे पहले तवा रखना है, उसके बाद आप लोगों ने ऊपर पतीली रखनी है, अपनी देगची रखनी है। देगची रखने के बाद आप लोगों ने इसको दम लगा देना और इसकी आंच जो है आप लोगों ने बहुत स्लो सी करके रखनी है ताकि आप लोगों के जो चावल है वो नीचे ताल ना लगे और बिल्कुल भी ख़राब ना हो। जैसे जितने चावल आप लोग पकाएंगे, जितने रखेंगे, आप लोगों का ज़रा भी एक चावल का तिनका भी नीचे नहीं लगेगा। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी ये छोटी सी टिप अच्छी लगी होगी। आज़मा के देखिएगा, दुआएं देंगे मुझे। टिप नंबर फोर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जैसे हम लोग न्यू झाड़ू लेके आते हैं ना अपने घरों में, तो क्या होता है कि वो वन वीक भी नहीं चलती तो हमारी ख़राब हो जाती है और आजकल बहुत कॉस्टली हो गई है ये झाड़ू। तो फूल झाड़ू को आप लोग आज के बाद बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे और ना ही आप लोगों की जल्दी ख़राब होगी। तो आप लोगों ने क्या करना है, इस्त्री को गर्म करना है और अच्छे से इसके ऊपर फेरना है। इससे यूँ होगा कि आप लोगों के तीले जो हैं वो बिल्कुल सही हो जाएंगे और बाहर भी नहीं निकलेंगे। तो आप लोगों ने ऐसा लाजमी करना है ताकि आप लोगों की झाड़ू महीनों भर चले। तो बिल्कुल भी आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आगे चलते हैं और एक और चीज़ बताती हूँ मैं आप लोगों को। आप लोगों ने क्या करना है कि इस तरह का एक शॉपर ले लेना है और शॉपर को आप लोगों ने अच्छे से फ़ोल्ड करने के बाद इसके किनारे वाली जगह पे ना आप लोगों ने ऊपर इसको अच्छे से रैप कर देना है और अच्छे से बांध लेना है ताकि आप लोगों के यहाँ से ना तीले जो बाहर खींच जाते हैं, ज़रा सा कहीं से अटकता है तो ये हमारी झाड़ू बिल्कुल ख़राब हो जाती है और तीले जो आते हैं बाहर आ जाती है और ये एक हफ़्ते के अंदर अंदर हमारी ख़राब हो जाती है। तो आज के बाद आप लोगों की झाड़ू जल्दी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो आप लोग इसको अच्छे से यहाँ पे पकड़ के आप लोगों ने क्या करना है कि इसको रैप कर लेना है और इस्त्री को आप लोगों ने कर लेना है अच्छे से गर्म, तो इसके ऊपर शॉपर के फेरना है ताकि ये जो हमारा शॉपर है ना ये इस्त्री के साथ झाड़ू के साथ चिपक जाए। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये इसकी मदद से आप लोगों ने हल्के हाथों से नीम गर्म इस्त्री करने के बाद आप लोगों ने इसके ऊपर लगानी है हल्के हाथों से, तो आप लोगों की ना इस्त्री को भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। यहाँ पे मैं इस जमा रही हूँ शॉपर को, तो देख सकते हैं आप लोग किस तरह ये प्रेस हो गया है। इस्त्री को शॉपर के ऊपर अच्छे से प्रेस करने के बाद देख सकते हैं कि मेरा जो शॉपर है वो इस्त्री के ऊपर कैसे अच्छा हो, हो गया। तो आज के बाद आप लोगों के तिनके कभी भी ज़ाया नहीं होंगे, ना ही झाड़ू सालों साल आप लोगों की अच्छे से चलेगी। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी ये छोटी छोटी सी टिप्स अच्छी लगी होंगी। दुआओं में याद रखिएगा, ऐसे ही प्यार मोहब्बत से कमेंट करते रहा करें, लाइक लाजमी किया करें, शेयर भी लाजमी किया करें और सब्सक्राइब तो मत भूलिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।